हेलो फ्रेंड्स, आज हम आपको बताने वाले हैं कुछ ऐसे प्रयोग जो इस भयंकर गर्मी में आप करेंगे तो बीमार नहीं होंगे। हाँ दोस्तों, गर्मी में बीमारी को रखिए दूर, रहिए स्वस्थ आपको और आपका परिवार, आपके बच्चे, बूढ़े, जवान, घर के सभी लोग रहिए हेल्दी। गर्मियों को लू को कर दीजिए मात। हाँ दोस्तों, सबसे पहले आप लाइक और सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और उसके बाद हम तीन ऐसे अचूक उपाय बता रहे हैं जो इस गर्मी में आप अपनाएँगे तो कभी भी बीमार नहीं हो पाएँगे। सबसे पहला उपाय है दोस्तों पानी। हाँ दोस्तों, पानी एक ऐसी चीज़ है जो हर घर में आसानी से मिलती है। आपको क्या करना है, घर में से निकलने से पहले बहुत सारा पानी पी लेना है। कम से कम एक से दो गिलास वाटर आपको पीना है ताकि आप हाइड्रेट रहें और आपकी बॉडी में पानी की कमी नहीं हो। जब भी आप पानी पीकर निकलते हैं तो आपको लू नहीं लगती है और आपकी जो शरीर है उसकी नमी बरकरार रहती है और आपको बीमार होने के चांसेस बहुत कम होते हैं। जहाँ तक हो आपके घर से निकलने वाले बच्चों को, बुज़ुर्गों को या फिर आप भी अगर ऑफिस जा रहे हैं, कोई भी जो घर से बाहर निकले वो एक बोतल पानी अपने साथ में लेकर जाए और थोड़ी थोड़ी देर में पानी को पीता रहे। हाँ दोस्तों, इसके अलावा पानी में आप डालकर एनर्जी ड्रिंक जो बाज़ार में मिलती है वो वाली एनर्जी ड्रिंक नहीं जो आपको नुकसान करती है, सिंपल जो फलों का रस वाली होती है वो वाली एनर्जी ड्रिंक आप दिन में एक या दो बार इसको मिलाकर पी सकते हैं। अगर ये नहीं भी अवेलेबल है आपके घर में तो आप नींबू पानी सिंपल सा है, आप उपाय जो एक नींबू आप दिन में गर्मी में पीना ही पीना है, ये नियम बाँध लें तो आप गर्मी में हमेशा स्वस्थ रहेंगे, बीमारियाँ हमेशा दूर रहेंगी। एक और छोटा सा उपाय है दोस्तों जो गारंटीड उपाय है जिससे आप कभी भी बीमार नहीं होंगे, वो है प्याज। हाँ दोस्तों, हर घर में मिलने वाला है प्याज जो आपके घर में आसानी से अवेलेबल होता है। आपको क्या करना है, एक छोटा सा प्याज लेना है और अपने पर्स में रखना है। लेडीज़ हैं तो जेंट्स हैं तो उन्हें एक पॉकेट में रख सकते हैं और बच्चे हैं तो उनके स्कूल बैग या ट्यूशन बैग में आप एक प्याज डाल सकते हैं। ये प्याज दिखने में एक छोटी सी चीज़ है पर ये एक गारंटीड उपाय है जो आपको लू से बचाता है, बुखार से बचाता है और आपकी हेल्थ को अच्छा रखता है। तो इस तरह के छोटे छोटे उपाय हैं जो आपके घर में ही उपलब्ध हैं, बिना किसी पैसे के आपको मिल जाएँगे और आपको हेल्दी और यंग और फिट बनाएँगे। तो दोस्तों, ऐसे छोटे छोटे उपाय कीजिए, आप अपने अपने घर के परिवार के लोगों को बीमारी से दूर रखिए, अपना ध्यान रखिए। हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कीजिए, हमसे जुड़े रहिए। Thank you so much.